नमस्कार, I welcome you all to Brainstorm Ed. मैं हूं रुपेश कुमार मिश्र और स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। देखिए, इस वीडियो में हम लोग Lnmu Part 3 का जो एग्जामिनेशन आप लोग का होने वाला है उसमें लगातार जीएस का सीरीज हम लोग देख रहे हैं। ये आपका थर्ड वीडियो है, थर्ड या फोर्थ वीडियो है जीएस पर। और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज़ के बारे में। जैसे कि मान लो हमारा इससे पहले हमने एक सेट ए देखा, सेट बी देखा। ये जितना भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ इसको प्रैक्टिस करो, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन आपका यहीं से आएगा जितना मैं आपको बताऊंगा। कह सकते हैं कि लगभग नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ से जो आपका मैच करने का उम्मीद है वो है 80% मिनिमम। तो आपको कोई भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, सब तैयार कर लेना है। यहाँ से हम लोग इस सेट को भी स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर बगल बेल आइकन है प्रेस करके रखेंगे ताकि आपको इस तरह के वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और ये किन के लिए है? ये है पार्ट 3 वालों के लिए, जीएस। वो B A, B S C, B com तीनों स्ट्रीम के छात्र हो सकते हैं। देखो पहला क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखो top most part of atmosphere is known as, इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा एक्सोस्फीयर जो होता है वो टॉप मोस्ट होता है, और सबसे जो नीचे होता है वो होता है ट्रोपोस्फीयर। अगर आपको पूछे lowest part of the atmosphere, that is, इस तरह क्वेश्चन में चेंजिंग करें तो आप उसमें ट्रोपोस्फीयर ट्रिक करना है। अगर पूछा जा रहा है कि एटमॉस्फेयर का टॉप मोस्ट लेयर, तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्सोस्फीयर। जैसे मान लो फादर ऑफ कंप्यूटर के बारे में पूछ रहे हैं कि कंप्यूटर के जनक कौन है, तो चार्ल्स बेबेज आपने नाम सुना होगा, तो ये आंसर इसका सही है। इस तरह के क्वेश्चन आए तो यहाँ पे आपको चार्ल्स बेबेज टिक करना है। What is the full form of CPU? इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो इसका है सीपीयू का फुल फॉर्म पूछा है, कंप्यूटर से संबंधित क्वेश्चन है आपका, तो यहाँ पे आ जाएगा option number C. Next is देखो इंटरनेशनल वुमेन्स डे कब मनाया जाता है, छठा नंबर क्वेश्चन है। इसका राइट ऑप्शन 8 मार्च होगा। ध्यान रखना है इस तरह के क्वेश्चंस में मिस्टेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि डेट के बारे में पूछ रहे हैं कब क्या मनाया जाता है, तो 8 March will be the right option of this question. Vitamin C के बारे में पूछ रहा है, जो विटामिन सी को क्या हम बोलते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं, तो option number B. State bird of Bihar क्या है, बिहार का जो है सो राजकीय पक्षी क्या है, that is sparrow, गोरैया। पीकॉक नहीं, पीकॉक भारत का है, अगर इंडिया का पूछे तो फिर मोर, और अगर बिहार का पूछ रहा है तो फिर sparrow. Listen to me carefully. Study of tissue is called, that is called histology, जिसको हम उत्तक विज्ञान बोलते हैं। डेमोग्राफी मतलब जिसमें हम लोग जनसंख्या के बारे में पढ़ते हैं। जूलॉजी दूसरा चीज़ है, ठीक है। उत्तक विज्ञान में हम लोग टिश्यू के बारे में पढ़ते हैं। Now the next question is, देखो आपको इस तरह से कुछ क्वेश्चन मिल रहा है कि now which of the following countries are divided by the Radcliffe line. Radcliffe line किसके बीच में है? इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ड्रॉ किया गया था, किसके द्वारा? सिरिल रेडक्लिफ के द्वारा, Cyril Radcliffe.
और मगर मैं पूछूं मैकमोहन लाइन किस किस के बीच में है, अगर क्वेश्चन में आए देन आपको टिक करना है इंडिया एंड चाइना, ठीक है, ध्यान रखना है। इसमें नया क्वेश्चन अगर आए मैकमोहन लाइन पर तो। अगर दुरंद लाइन पूछे, दुरंद लाइन किस किस के बीच में है, तो वो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अगर रेड क्लिफ पूछ रहा है तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। गल्फ ऑफ मन्नार कहाँ पे लोकेटेड है? ऑप्शन नंबर ए ये है तमिलनाडु में, ठीक है। तमिलनाडु का राजधानी आपका कहाँ पे है, चलो बताओ, चेन्नई, ठीक है। नेक्स्ट इज 18 है आपका, देखो what is the name of southern most hill ranges in India, इसको क्या बोला जाता है। उसके बाद 19 नंबर क्वेश्चन हो गया। इसी तरह साउथ वेस्ट मानसून कंट्रीब्यूट कितना टोटल रेनफॉल करता है इंडिया में, तो 86% के आसपास। यहाँ पे देखो the traditional name of Sahyadri का परंपरागत नाम क्या है, इसको हम पूर्वी घाट बोलते हैं, ईस्टर्न घाट्स हो गया। वेस्टर्न घाट्स कहाँ पे हो जाता है, ये आपका डेक्कन प्लेच्यू के नीचे है ना, वेस्टर्न घाट, जिधर आपका केरला वाला का रीजन पड़ता है। जैसे मान लो when was the first election held in independence in India, पहला इलेक्शन कब हुआ था इंडिया में, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। इंडिया में अगर पूछे पहला इलेक्शन कब हुआ था तो इसका राइट ऑप्शन क्या होगा, 1951, याद रखना है आपको। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन देखो 23 कितना इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी का पार्ट है तो ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन को। How many times the financial emergency has been proclaimed in India, Bharat में अब तक जो है सो आर्थिक मतलब वित्तीय संकट की घोषणा कितने बार हुई है, एक भी बार नहीं। नेशनल इमरजेंसी लगा है लेकिन आज तक फाइनेंशियल इमरजेंसी कभी लागू नहीं किया गया है, तो इनमें से कोई नहीं, ये सब गलत उत्तर है। Lucknow session of Indian National Congress that took place in 1960 was presided over by A C Majumdar, जिसका पूरा नाम था अंबिका शरण मजुमदार, ए सी मजुमदार। और इसी साल आपका जो है सो कहने का मतलब ये हुआ था नरम दल, इट मीन्स जो है एक्सट्रीमिस्ट और मॉडरेट जो है सो वापस से रीयूनाइट हो गए थे, एक्सट्रीमिस्ट प्लस मॉडरेट 1916 में ही लखनऊ सेशन में। यहाँ पर एक पूछ रहा है Baba Amte is known for which of the following social work, इसको हम बोलते हैं लेप्रोसी पीपल, कुष्ठ रोगी। एक देखो महात्मा गांधी को फादर ऑफ नेशन किसने रेफर किया, आपको पता है सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को फादर ऑफ नेशन कहा था। अगर आपको मैं पूछूं कि भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे तो वल्लभ भाई पटेल। भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे तो जे एल नेहरू। रविन्द्रनाथ टैगोर ने क्या किया है, इंडियन नेशनल एंथम को कंपोज किया। और सुभाष चंद्र बोस ने कहा था कि महात्मा गांधी भारत देश के राष्ट्रपिता हैं। Who is the founder of Navvidhan Brahmo Samaj, इस जो इसके संस्थापक थे राजा राम मोहन रॉय, उन्हीं का नाम है राम मोहन रॉय, ठीक है। Now the system of indirect election was introduced in India in which year, मतलब किस साल इनडायरेक्ट इलेक्शन का कॉन्सेप्ट इंडिया में इंट्रोड्यूस किया गया, और ये ईयर था 1892, अठारह सौ बिरानवे ईस्वी।
Which of the following, who of the following attended all three round table conferences? ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन ऐसे थे जो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुआ था 1929, 30 और 31 में शायद, है ना, या 30, 31, 32 ऐसे कुछ था। तीनों राउंड टेबल का डेट में बता रहा हूँ। महात्मा गांधी सेकेंड में थे, फर्स्ट और थर्ड में नहीं थे। और तीनों राउंड टेबल में पार्टिसिपेट करने वाले कौन थे? ये थे बी आर अंबेडकर, जो तीनों में अवेलेबल थे, बाकी ये लोग अवेलेबल नहीं थे। तो option A will be the right option, B R Ambedkar. Third battle of Panipat was fought in which year? तीसरा बैटल हुआ था 1761 ईस्वी में, ये आपको ध्यान रखना है। और सेकेंड आपको पूछे तो वो हुआ था 1556 में, और पहला अगर पूछे तो वो कब हुआ था? 1526 में। किस किस के बीच में? बाबर एंड कौन था? Ibrahim Lodi, I L Ibrahim Lodi. और 1556 में हुआ था अकबर एंड हेमू, सेकेंड ये पानीपत का बैटल था। Which of the following was the founder of Kaku revolt in 1840? 40? ये देखो, ये क्वेश्चन आपको इस तरह से आता है। The year of the foundation of women's Indian association, ये हुआ था आपका 1917 ईस्वी में। और इसी साल जो है सो महिला प्रेसिडेंट थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, वो थी madam Annie Besant, Theosophical Society के संस्थापक थे। The Ghadar Party was founded November 1913 at San Francisco US by Lala Hardayal 1913 ईस्वी में। और 1914 ईस्वी में क्या हुआ था? कोमागाटा मारू इंसिडेंट। अगर आपको पूछा कोमागाटा मारू इंसिडेंट कब हुआ था, मारू इंसिडेंट, तो वो हुआ था 1914 ईस्वी में। Is it clear? Lala Hardayal इसका राइट ऑप्शन होगा अगर आपको पूछता है इस तरह का क्वेश्चन। अब पूछ रहा है 34 नंबर देखो कि बर्मा कब सेपरेट हुआ था भारत से, इस तरह से डेट का क्वेश्चन आ सकता है। As per the cabinet mission plan the strength of the constituent assembly would be, cabinet mission के अनुसार कितना होना चाहिए था? तीन सौ नवासी, three eighty nine will be the right answer. Founder of Sharda Sadan, 36 का राइट ऑप्शन डी होगा, दैट इज पंडित रमाबाई जो थी वो शारदा सदन की संस्थापक थी। Tashkent agreement was signed between, Tashkent का जो समझौता था किस किस के बीच हुआ था? वो हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच में। और इस टाइम हमारे भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? That was Lal Bahadur L B Shastri, Shastri Uzbekistan. ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा, Pakistan. Next is for which community were seats reserved for the Morley Minto Act. ये हुआ था मुस्लिम्स के लिए। और ये कब आया था मोर्ले मिंटो रिफॉर्म? अगर पूछे कि मोर्ले मिंटो रिफॉर्म कब आया था तो ये आया था 1909 में। सेपरेट इलेक्टोरेट का कॉन्सेप्ट, सेपरेट इलेक्टोरेट होगा किसके लिए? मुस्लिम्स के लिए, इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम्स। कब हुआ था? 1909 में। देखो मैंने आपको बोला था जैसे पूछता है भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे, पहले राष्ट्रपति कौन थे, पहले वाइस प्रेसिडेंट कौन थे, इस तरह से यहाँ पे पूछा गया first defence minister of India, that was Baldev Singh. तो option C is the correct answer, Baldev Singh. Sardar Patel पूछे तो first home minister, J L Nehru first prime minister and Rajendra Prasad is the first president of independent India. The leader of the Anushilan Samiti is Barindra Kumar Ghosh, option number A.
How many members can be nominated to Lok Sabha by president? तो option B that is two members has been president के द्वारा नॉमिनेट किया जाता है। अगर मैं पूछूं कि राज्यसभा में कितना होता है तो बारह, लेकिन लोकसभा में कितना? दो। एक क्वेश्चन है, वो among the following put forward the idea of constituent assembly for India for the first time. पहली बार किसने आइडिया पुट किया था? क्वेश्चन पढ़ो, गांधी जी नहीं होगा, एम एन रॉय। ये जो थे ना, ये कम्युनिस्ट थे, इन्होंने ही आइडिया रखा था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का फर्स्ट टाइम इंडिया में। तो option C will be the correct. Next is which part of the Indian constitution deals with official language, that is X V I I. How many fundamental rights has been provided by the constitution of India? Very simple question, छह फंडामेंटल राइट्स है। कौन कौन सा फंडामेंटल राइट है? यहाँ पे एक हो गया right to equality, that is right to freedom. Third is आपका right against exploitation. Fourth is आपका सेक्युलरिज्म वाला जो कॉन्सेप्ट है आर्टिकल 25 से लेके 28 में, जिसको हम लोग बोलते हैं right to freedom of religion, freedom of conscience, है ना, रिलीजन वाला जो आ जाता है। उसके बाद cultural and educational rights and right to constitutional remedies. आप पूछोगे कि राइट टू प्रॉपर्टी, अगर आपको क्वेश्चन में पूछते हैं right to property is a fundamental right, no, right to property is a right to property is a legal right, लेकिन ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है। आर्टिकल 300 ए में पुट किया गया और पार्ट 12 में एक्स टू में। It is a constitutional as well as legal right, but now this is not a fundamental right. So अभी कितने फंडामेंटल राइट्स है टोटल? सिक्स। पहले कितना था? छः। और राइट टू प्रॉपर्टी को कब एलिमिनेट किया गया? ये किया गया forty fourth constitutional amendment act of 1978 से। क्वेश्चन ध्यान रखना है, यहाँ से याद याद रखना है। In which year was new economic policy in India was introduced, that is the 1991 में आपका भारत में नई आर्थिक नीति का शुरुआत किया गया था। अब एक क्वेश्चन आपके सामने में उठ के आ रहा है, दैट इज कि when was the World Trade Center in USA attack. देखो ये एक डेट से आपको पता पूछना पढ़ना है। Who had given the slogan of जय जवान जय किसान, आपको पता रहना चाहिए लाल बहादुर शास्त्री ने ये नारा दिया था जय जवान जय किसान का। अठारह सौ पचासी में कौन सा पॉलिटिकल पार्टी सेटअप हुआ था? तो ये हुआ था Indian National Congress. Muslim League कब हुआ था? 1906 के आसपास। बीजेपी का फॉर्मेशन कब हुआ है? तो 1980 में। सबसे पुरानी पार्टी कौन है इंडिया में? इंडियन नेशनल कांग्रेस अठारह सौ पचासी ईस्वी में। बीजेपी तो अभी नया नया बना ही है चालीस पैंतालीस साल पहले, लेकिन मुस्लिम लीग कब हुआ है? लगभग 1906 में। नाउ द नेक्स्ट इज, यहाँ पे आपके सामने कुछ क्वेश्चन आ रहा है। देखो हेडक्वार्टर के बारे में पूछ रहा है, ओलंपिक कमेटी कहाँ पे लोकेटेड है, फ्लाइंग सिख के नाम से किसको जाना जाता है, that is Milkha Singh, option number D इसका देखो। उसके बाद है देखो 55 का which forest are also referred to as monsoon forest, that is tropical. 55 का right option C tropical evergreen forest को। Which among the following is known as the flame of the forest, 56 का देख लो आप। 57 है monsoon forest are found where rainfall कहाँ पे होता है कितना, तो 57 का ऑप्शन सी होगा 150 से लेके 200 सेंटीमीटर। 58 नंबर देख लो। फिर इसी तरह का क्वेश्चन आपका पूछता है 2018 का फीफा वर्ल्ड कप कहाँ पे हुआ था, है ना। Where did the game of chess originate, who wrote the book the making of India. 61 का राइट ऑप्शन होगा Akhilesh Tilotia, option number A.
The main fruit main food crop of rabi season. The headquarter of World Intellectual Property Organization W I P O के बारे में पूछ रहा है कहाँ पे है। 65 का है सार्क में कौन सा मेंबर कंट्री सार्क का नहीं है, तो म्यांमार नहीं है, बाकी नेपाल, बांग्लादेश, इंडिया ये सब इसका मेंबर है। South Association of South Association of Regional Cooperation, South Asian Association of Regional Cooperation. Which of the following is the headquarter of W T O, that is World Trade Organization का हेडक्वार्टर कहाँ पे, जेनेवा में। अब ये इसमें क्वेश्चन आ सकता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कब स्टैब्लिश हुआ था, ठीक। The number of principal organs in UNO, that is D option. G seven क्या इंक्लूड करता है, जी सेवन में कौन, साउथ अफ्रीका आता है नहीं, ऑस्ट्रेलिया आता है नहीं, इंडिया आता है जी सेवन में नहीं, इटली आता है जी सेवन में, रूस भी आता है जी सेवन में। तो पूछ रहा है जी सेवन में कौन आता है, तो Italy. G fifteen is a member of, seven sixty nine का राइट ऑप्शन होगा डेवलपिंग कंट्रीज। डेवलप नहीं है, डेवलपिंग है। डेवलप जैसे क्या हो जाता है, जैसे अमेरिका सब हो गया, वो सब क्या हुआ, डेवलप्ड हो चुका है, गुट निरपेक्ष है। First general secretary of UNO का पहला जनरल सेक्रेटरी कौन था, ट्रिग लाई, ऑप्शन नंबर ए। अभी कौन है जनरल सेक्रेटरी ऑफ यूएनओ, बताओ कमेंट बॉक्स में। Which Asian country recently unveiled national security policy, 71। Next is who is the father of botany, देखो थियोफ्रेस्टस फादर ऑफ बॉटनी कहा जाता है इनको। उसके बाद है आपका देखो 75 में फिर पूछ रहा है जो part of the body digestion of protein begins कहाँ से होता है। Name the longest bone of the body. The sweetest taste of fruit is fructose. What will be the formula of fructose, that is 79 का B C six S twelve O six. CEO of U I D A I, Unique Identification Authority of India के सीईओ कौन थे 2021 तक, तो ये थे सौरभ गर्ग। लेकिन अभी 2023 ईस्वी चल रहा है तो आपको पता कर लेना कि U I D A I के कौन करंट में है, ये सब करंट के किस पोस्ट पे कौन है ये आपको ध्यान से देख लेना है। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। First chief of defence staff India के कौन थे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सी डी एस वो थे बिपिन रावत, जिनका देहांत आज से लगभग एक दो एक डेढ़ दो साल पहले हुआ है। बिपिन रावत पहले थे। अभी सी डी एस कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताया, प्रेजेंट में अभी सी डी एस कौन है। Which country bagged the first spot in the human freedom index, ये क्वेश्चन हो गया। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स पब्लिश किसके द्वारा किया जाता है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में देखो अभी इंडिया कितने नंबर पे आया, इस बार शायद 107 पे आया है, ये देखना है इस बार का, अगर इस बार पूछे कितने नंबर पे है तो 107 पे। आशा कर रहा हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो। इसी तरह हम लोग फिर नेक्स्ट सीरीज एक आएगा, वीडियो थोड़ा लेंदी में बनाऊंगा, जो नेक्स्ट सीरीज में लगभग आपका आधा पौन घंटा का वीडियो होगा, 40-45 मिनट के आसपास का। लेकिन जितना क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ परीक्षा में आपका कहीं नहीं छूटेगा क्वेश्चन।